प्रसिद्ध ग्रंथ स्वरमेल कलानिधि के लेखक पंडित RAMAMATYA हैं, जिन्होंने सन 1550 के लगभग इसे लिखा। उनके पिता का नाम पंडित तिम्मराज था, जो विजयनगर के राजा सदाशिवराय के यहाँ प्रधानमंत्री थे। RAMAMATYA का असली नाम राम था। उन्हें राजा की ओर से आमात्य अर्थात मंत्री की पदवी मिली थी, इसलिए उनका पूरा नाम RAMAMATYA हुआ। अपने पिता के बाद वे राजा विजयनगर के मंत्री नियुक्त किए गए। राजा स्वयं बड़े कला प्रेमी थे। RAMAMATYA में भी संगीत के प्रति बड़ी रुचि थी। उनके साथ रहकर उन्हें संगीत साधना और रचना का एक अच्छा अवसर मिला। उन्हीं दिनों उन्होंने स्वरमेल कलानिधि की रचना की। स्वरमेल कलानिधि के पांच अध्याय हैं। उनके नाम हैं उपोद्घात प्रकरण, स्वर प्रकरण, वीणा प्रकरण, मेल प्रकरण और राग प्रकरण। प्रथम अध्याय में पुस्तक की भूमिका है। स्वर प्रकरण में गांधर्व, गान, नाद की उत्पत्ति, श्रुति और उन पर स्वर बताए हैं। मेल प्रकरण में बीस मेल बताए हैं और उनके नाम दिए गए हैं। मेलों से उत्पन्न रागों के नाम लिए गए हैं। राग प्रकरण में बीस रागों को उत्तम राग, पंद्रह रागों को मध्यम राग और तैंतीस रागों को अधम राग बताया गया है। यह छोटा सा ग्रंथ है जो दक्षिणी संगीत पर आधारित है, लेकिन उत्तरी संगीत के विद्यार्थियों के लिए भी बहुत उपयोगी है। इसका हिंदी अनुवाद भी छप चुका है, जो अब अप्राप्य है।